देश के प्यारे नौजवानों, यदि हम शक्तिशाली हैं, यदि हमारे देश के नौजवान शक्तिशाली हैं, तो हमारा देश भी शक्तिशाली होगा। आज हम बता रहे हैं कि नौजवानों को शक्तिशाली कैसे बनाया जाए। शक्ति का अर्थ है समर्थवान, शक्ति का अर्थ है मजबूत, शक्ति का अर्थ है धैर्य, शक्ति का अर्थ है पकड़ना, मजबूती से पकड़ना। शक्ति वह चीज नहीं कि जो अपने आप ही आ जाए, शक्ति धारण करनी पड़ती है। अपने आप शक्ति का आ जाना ये सिर्फ सोचने की बात है। हम यदि ये कल्पना कर लें कि हम इतने शक्तिशाली हो जाएं कि हम हमारे अंदर पचास हाथियों का बल आ जाए, तो ऐसी कल्पना व्यर्थ है। पचास हाथियों के बल की कल्पना करने से पहले हमें उन बातों पर विचार करना होगा कि हमारे अंदर पचास हाथियों का बल कैसे आ सकता है। एक हाथी यदि इतने क्विंटल एक हजार किलो का वजन बड़े आराम से उठा सकता है या दस हजार किलो को खींच सकता है, एक टन वजन को खींच सकता है, तो पचास हाथी पचास टन वजन खींच सकते हैं। और मनुष्य के अंदर वह पचास हाथियों का बल कैसे आ जाएगा? तो इस बात पे मैं आपको बताना चाहता हूं कि पचास हाथियों का बल मनुष्य की बुद्धि में प्राप्त होगा। मनुष्य के अंदर इतनी बुद्धि है कि पचास क्या पांच लाख हाथियों का बल भी उसके अंदर समावेश हो सकता है।
वह ऐसे आधुनिक उपकरण बना सकता है कि जिससे पाँच हजार हाथियों का काम वह मशीनें कर सकती हैं। मनुष्य के अंदर इतनी बुद्धि है कि उसने हवाई जहाज बनाए, लड़ाकू विमान बनाए, भार ढोने वाले यंत्र बनाए, कई प्रकार के ऐसे साधन बनाए जिससे उसे उसमें गति आ जाए। नौजवानों में शक्ति किस प्रकार आए? सबसे पहले हमें शक्ति करनी है शरीर की, तो शारीरिक शक्ति में का होना भी बहुत ज़रूरी है। उसके लिए अच्छा खान पान, अच्छा रहन सहन, नियम पूर्वक व्यायाम, नियम पूर्वक खान पान, कैसा हमें खाना चाहिए और किस भोजन से हमें शक्ति प्राप्त होती है। गला सड़ा हुआ भोजन, बदबूदार भोजन, मांसाहारी भोजन, नशों से युक्त भोजन त्याग देना ही उचित है। जिसने त्यागा हुआ है वो बहुत ही भाग्यशाली है और जिसने नहीं त्यागा वो अवश्य ही त्याग दे। मांसाहारी भोजन ही ज़्यादातर सड़ा हुआ, गला हुआ, ना खाने योग्य होता है, बदबूदार होता है, मनुष्य का भोजन ही नहीं है। उसे शक्तिशाली बनना, उसे शक्ति अर्जित करना बहुत ही मूर्खतापूर्ण है। मनुष्य का भोजन शाकाहारी है, मनुष्य का भोजन सब्जियां हैं, अंकुरित दालें हैं, कई प्रकार के अनाज हैं, दूध हैं, फल हैं, उनसे मनुष्य को शरीर में शक्ति प्राप्त होती है। दूसरा, शाकाहारी भोजन यदि बासी है, गला है, सड़ा हुआ है, वो भी त्याग देने के योग्य है।